उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ को पद से हटाने के लिए विपक्ष ने कवायदें तेज कर दी और कई मेंबरान ने इस पर हस्ताक्षर भी कर दिए। इस प्रस्ताव का अंजाम क्या होगा, इसकी प्रक्रिया क्या है, आखिर उपराष्ट्रपति को पद से किस तरह से हटाया जा सकता है, इस बारे में हम बातचीत करेंगे सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता ज्ञानंद सिंह जी से। ज्ञानंद जी, मेरा सवाल ये है कि जिस तरह से कल कवायदें शुरू हुई विपक्ष की ओर से, तो क्या प्रक्रिया है, किस तरह से राष्ट्र जो उपराष्ट्रपति हैं उनको पद से हटाया जा सकता है, जो एक्स ऑफिशियो भी हैं, राज्यसभा के सभापति भी हैं?
देखिए, उपराष्ट्रपति को जो बनाया जाता है वो इलेक्टोरल कॉलेज बनाती है, जो कि इलेक्टोरल कॉलेज में members of Lok Sabha and Rajya Sabha दोनों होते हैं, तो इनके रिमूवल के प्रोसीजर में भी दोनों का रोल होता है। लेकिन चूँकि ये ex officio chairperson of Rajya Sabha है, जो कि जब तक ये वाइस प्रेसिडेंट रहेंगे तो यही चेयरपर्सन रहेंगे, तो जो रिजोल्यूशन है इनके रिमूवल का वो राज्यसभा से जनरेट होता है और राज्यसभा में रिजोल्यूशन मूव किया जाएगा और वहाँ के मेजॉरिटी द्वारा पास किया जाएगा। उसके बाद उसको लोकसभा द्वारा भी उसको वेट किया जाता, उसका सेम प्रक्रिया से वो होगा।
जी।
उसके बाद उनका रिमूवल होता है। लेकिन ये जो रिजोल्यूशन है इसको मूव करने के लिए चौदह दिन का नोटिस देना अनिवार्य है।
अच्छा, यानी कि पहले चौदह दिन का नोटिस दिया जाएगा, उसके बाद जो सदन की प्रक्रिया है वो शुरू होगी, वहां पर वोटिंग होगी और फिर उसके बाद लोकसभा की सहमति भी अनिवार्य है इस मामले में।
हाँ, लोकसभा की भी सहमति अनिवार्य है। उसके बाद ये उस पोजीशन से हट जाएंगे। जैसे ही ये वाइस प्रेसिडेंट के पोजीशन से हटेंगे तो अपने आप इनकी जो ये चेयरमैन का जो पोजीशन है वो चला जाएगा, क्योंकि जो चेयरमैन होता है वो किसी भी हाउस का मेंबर नहीं होता।
अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वाइस प्रेसिडेंट को हटाने की जो प्रक्रिया है, रिमूव करने की जो प्रक्रिया है, वो महाभियोग से कितनी इतर है? और महाभियोग चूँकि राष्ट्रपति और मेरी जो जानकारी है कि जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के, उनके रिमूवल के लिए भी आमतौर पे लोग आम भाषा में उसका उसको भी महाभियोग कहते हैं। तो क्या किसी भी तरह से वाइस प्रेसिडेंट की जो प्रक्रिया है वो मैच करती है महाभियोग की प्रक्रिया से?
देखिए, दो चीज़ें हैं। पहली जो प्रक्रिया है, प्रक्रिया जो प्रेसिडेंट को रिमूव करने का इम्पीचमेंट है वो बहुत ही टफ है। उसकी जो वोटिंग की प्रक्रिया है, स्पेशल मेजॉरिटी और ये सब बहुत ही टफ है। वैसी ही प्रक्रिया जजेस के लिए भी है, बट दोनों में एक फ़र्क ये है कि जजेस के प्रक्रिया को हम रिमूवल बोलते हैं और प्रेसिडेंट के को हटाने की जो प्रक्रिया है उसे इम्पीचमेंट बोलते हैं। संविधान में उसी के लिए इम्पीचमेंट कहा गया है, क्योंकि जो जजेस को का जो को हटाने की प्रक्रिया होती है वो उसी प्रकार होती है जैसे इम्पीचमेंट में होता है, बट अल्टीमेटली जजेस को प्रेसिडेंट के ऑर्डर द्वारा हटाया जाता है, तो इसीलिए उसे रिमूवल बोलते हैं।
जी। अच्छा। अच्छा।
अब रह गई दूसरा पहलू, जो जजेस और प्रेसिडेंट को हटाने की प्रक्रिया है वो कानूनी प्रक्रिया है, संवैधानिक प्रक्रिया है, जिसमें कि उसमें ग्राउंड्स हैं। जजेस को सिर्फ वोटिंग द्वारा नहीं हटाया जा सकता, उसमें प्रूव्ड मिसबिहेवियर होना चाहिए। तो सिर्फ अगर पूरी पार्लियामेंट के लोग, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट चाहें कि हटा देंगे तो नहीं हटा सकते, रिजोल्यूशन पास करके भी। उनको तभी हटाते हैं जब एक इंक्वायरी कमेटी बनती है और उनके मिसबिहेवियर पे रिपोर्ट आता है कि ये चार्ज प्रूव हो रहा है, तो उस प्रूव मिसबिहेवियर के बाद ही वोटिंग होती है।
जी।
तो ऐसे ही किसी को पसंद नहीं है कोई जज, उसको नहीं हटा सकते। ऐसी ही थोड़ी सी प्रक्रिया प्रेसिडेंट में भी है। प्रेसिडेंट को वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के लिए हटा सकते हैं, बट ये जो पोस्ट है वाइस प्रेसिडेंट का, इसमें ऐसी चीज़ें नहीं लिखी गई हैं। तो ये एक पॉलिटिकल मूव भी हो सकता है। अगर पॉलिटिकली अपोजिशन या मेंबर्स ऐसे हैं जो बहुत स्ट्रांग है, मेजॉरिटी है उनकी, तो वो वाइस प्रेसिडेंट को हटा सकते हैं।
अच्छा, क्या वाइस प्रेसिडेंट में सिंपल मेजॉरिटी से, दोनों सदनों की सिंपल मेजॉरिटी की वोटिंग से वाइस प्रेसिडेंट को हटाया जा सकता है? चूँकि महाभियोग में दो तिहाई मेंबरान का रेजोल्यूशन ज़रूरी होता है, तो इसमें भी फ़र्क है?
हाँ, इसमें फ़र्क है, उसमें लिखा हुआ है स्पेशल मेजॉरिटी। इसमें जो है, जो शब्द का प्रयोग किया गया है कि he can be removed by by a resolution passed by a majority of all the then members of the council.
जी।
तो उस समय जो काउंसिल के जो मेंबर्स का स्ट्रेंथ है उसकी मेजॉरिटी होनी चाहिए, ना कि
हम्म। अच्छा, यानी कि जितने लोग उस समय मौजूद हैं वहाँ पर सदन में। जी।
स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ जो है राज्यसभा की जो स्ट्रेंथ होगी उसकी मेजॉरिटी होनी चाहिए।
अच्छा। अच्छा। जी। अच्छा, और इसके साथ ही लोकसभा की सहमति भी ज़रूरी है।
लोकसभा की सहमति इसके बाद आएगी, पहले ये जो प्रक्रिया है राज्यसभा में ही मूव होगी।
हाँ। अच्छा, अब मैं एक आपसे अंतिम सवाल करूंगा। चूंकि ये अचानक मूव शुरू किया विपक्ष की ओर से, तो ऐसी स्थिति में जबकि सदन नहीं चल रहा है, तो क्या ये संभावना बनती है कि इसके लिए विशेष सत्र बुलाया जाए और फिर वाइस प्रेसिडेंट को हटाया जाए विशेष सत्र बुला करके?
संविधान में ऐसा कुछ नहीं लिखा है, उसमें 14 डेज़ का नोटिस है।
जी।
अब 14 डेज़ का नोटिस का ये मतलब नहीं होता है कि इमीडिएटली आफ्टर फोर्टीन डेज़ उनको वोटिंग का अधिकार है या रेजोल्यूशन मूव करने का अधिकार होता है।
हम्म। अच्छा,
वो फोर्टीन डेज़ का नोटिस होना चाहिए। उसके बाद वो ये नहीं लिखा है कि इनका जब फोर्टीन डेज़ का डेडलाइन पूरा हो उसी दिन वोटिंग होगी, रिजोल्यूशन होगा।
यानी कि मान लीजिए कि आज हमने नोटिस जारी किया आ, किसी को हटाने का, ख़ासतौर पर वाइस प्रेसिडेंट का, तो ऐसी स्थिति में कि दो महीने बाद भी ये सदन जब सत्र चलेगा तो उन परिस्थितियों का सामना उनको करना पड़ेगा, ऐसा भी हो सकता है।
हाँ, ऐसा हो सकता है।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुना सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता ज्ञानंद सिंह जी को, जिन्होंने स्पष्ट कर दिया कि वाइस प्रेसिडेंट यानी कि उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति को हटाने की प्रक्रिया क्या है, और इस प्रक्रिया में अभी तक जो विपक्ष की ओर से कवायदें की गई हैं वो नाकाफी नजर आती हैं और ऐसे में ये नहीं कहा जा सकता कि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की सीट किसी भी तरह से खतरे में है। पीयूष पांडे, TV9 Bharatvarsh, नई दिल्ली।